शेश कर संगीत में जिनकी रूची है और संगीत की ख्षेत्र के लिए ये अपून यक्षती है लताजी का जीवन बचपन से ही संगीत को समर्पित रहा सूर साधना में अन्तिम सास तक वो अपना योगदान करती रही और साध दसक तक भारतिय संगीत को भारतिय सास्त्रिय संगीत को भारतिय फिल्मों के संगीत को वो सजाती रही समारती रही गाना चाहे कोई भी हो भक्ति गीत हो चाहे सास्त्रिय संगीत हो या चाहे फिल्मी गाने हो लता जी ने सभी प्रकार के गानों से उनके चाहने वालों के मन को मुहा है लता जी की आवाज इस्वर की देन थी जैसे कोई बच्चे की मुस्कान क्या कोई धर्म कोई महजब नहीं होता है उक्ते हुए सुर्य की रोसने का कोई महजब कोई धर्म नहीं होता है फूलों की खुस्वुका कोई मजब कोई धर्म नहीं होता है इसमें इस्वर का आवास होता है इसी प्रकार से लता जी की आवाज का भी कोई मजब कोई धर्म कोई सिमाय नहीं थी वो पूरे विश्व को इस्वर की देन थी मेरे व्यक्तित जीवन में भी लदा जी से मेरे घणिष्टे रिष्टे रहें कई बार मेरे जीवन के नाजुक से नाजुक पलों में मुझे उन्होंने डाड़स बंधाने का भी काम किया है और हमेशा उन्होंने जब भी फॉन किया तो फिल्म इंडस्टि के लिए किया या संघीत के लिए किया इतना समर्पिक जीवन आज हम सब के बीच में नहीं रहा है यूगों तक लता जी की स्वरस्वादना और लता जी की आवाज और लता जी का संघीत के प्रती लगाव अनेक पिडियों तक सब को प्रेना देता रहेगा और आज जब लताजी नहीं रही है तब मेरे जैसे करोडों उनके चाहने वाले एक रिक्तता का अनुभव कर रहे हैं और यह जो सुन्यावकास हुआ है वो काफी लंबे समय तक भारतिय संगीत में उसकी शती पूर्ती होना मैं संभव देखता हूँ लता मंगेशकर ने अनेक भारतिय भासाओ के संगीत को भी अपने योगदान से मजबूत करा लोगप्रिय किया और मूल सास्त्रिय संगीत से बने गानों से उन्होंने नई पीडी को भी सास्त्रिय संगीत को जानने का और उसकी मधूर्ता को पहचानने का मुका दिया आज लता जी हमारे बीच में नहीं है हमेशा गीता में इस्वर में इंती स्रद्धा रही मैं इस्वर के स्रीचर्णों में यही प्रात्ना करता हूं कि लता जी की आर्त्मा को चीर सांती दे और उनके चाहने वाले को इस सद्मा सहन करने की सकती दे ओम सांती सांती सांती